हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? I hope आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। आज मैं सूजी से बनने वाली बहुत ही यूनिक सी recipe लेकर आई हूँ, जिसे अगर एक बार आपने खा लिया ना तो बाहर का pizza बर्गर भूल जाएँगे। तो चलिए इस recipe को बनाना स्टार्ट करें। इस नाश्ते को बनाने के लिए मैंने एक कप सूजी लिया है। ये मैंने बारीक वाली सूजी का इस्तेमाल किया है। आप जब भी बनाएं तो बारीक वाली ही सूजी इस्तेमाल करें। और आधा कप मैंने दही लिया है और दही बिल्कुल भी खट्टी नहीं है, फ्रेश वाली दही है। और मैंने इसमें आधा कप पानी मिलाया है। बस इसे डालकर अच्छे से मिक्स कर लेना है और मिक्स करके इसे मैं ढक कर 10 मिनट के लिए रेस्ट पर रख देती हूँ ताकि ये फूल सके, सूजी जितना फूलना हो। तब तक आगे की तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक छोटा सा पैन रखा है जिसमें एक छोटा चम्मच मैंने ऑयल डाला है, बहुत ज़्यादा ऑयल नहीं डालेंगे। और उसमें डाइस किया हुआ प्याज मैंने लिया है, एक मीडियम साइज़ का प्याज लिया था जिसे डाइस कर लिया था, और एक छोटा कैप्सिकम मैंने लिया था जिसे भी इस तरह से डाइस पीसेस में कट कर लिया है। और इसे हम हाई टू मीडियम फ्लेम पर हम इसे सौटे कर लेंगे। बस हल्का सा जो प्याज है और कैप्सिकम है ना वो बस भून जाए। तो ये देखिए हमने प्याज और कैप्सिकम को हल्का सा भून लिया है और इसे रख देते हैं साइड। और यहाँ पर जो हमने सूजी को सोख होने के लिए छोड़ा था, सूजी बहुत अच्छे से फूल गई है। तो इसका जो बैटर हम तैयार करेंगे ना, जैसे इडली का घोल होता है ना, उस तरह से हमें इसका बैटर तैयार करना है, ना बहुत ज़्यादा गाढ़ा ना बहुत ज़्यादा पतला। तो इसमें मैं थोड़ा सा पानी ऐड कर रही हूँ। पानी ऐड करके इसका एक घोल तैयार कर लेंगे। आप देख सकते हैं ये फ्लोइंग कंसिस्टेंसी में है। तो इसी घोल में मैं डाल रही हूँ एक से दो लाल मिर्च है, जो हरी वाली मिर्च होती है ना वही वाली लाल हो जाती है, मैंने उसी का इस्तेमाल किया है। साथ में थोड़ा सा धनिया पत्ता बारीक चॉप करके लिया है। साथ में स्वाद अनुसार नमक डाल लेंगे और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये हमारा घोल बनकर रेडी है। देख सकते हैं कि बहुत अच्छा सा ये हमारा घोल बनकर रेडी है। आप इसके जगह इडली बैटर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं अगर आपके पास बचे हुए हैं तो। और मैं इस तरह से एक बड़ा सा बाउल ले रही हूँ जिसे मैं ऑयल से अच्छे से ग्रीस कर दे रही हूँ। और इसी बाउल में मैं एक छोटा सा प्लेट ले रही हूँ। प्लेट कहिए, कस्तरी कहिए, चाहे जो कहिए, ये छोटा सा मैं ले रही हूँ, बस उसमें अटने भर। और एक तरफ गैस पर मैंने पानी पहले से गर्म करने के लिए रख दिया है। उस पर इस तरह से एक स्टैंड रखेंगे, जाली रखेंगे। अगर आपके पास नहीं है तो आप वहाँ पर कोई कटोरे भी रख सकते हैं पानी भर के। और इसी कटोरे में हम डाल देंगे जो हमने सूजी का बैटर तैयार किया है ना, वो हम डाल लेंगे बस प्लेट को ढकने तक, उससे ज़्यादा हमें इसमें नहीं डालना है। और इसे 10 से 15 मिनट कवर करके मीडियम फ्लेम पर हम इसे कुक कर लेंगे ताकि ये अच्छे से पक सके, स्टीम हो सके। तो आप देख सकते हैं 15 मिनट के बाद ये अच्छे से स्टीम हो गया है। मैंने यहाँ पर चाकू डालकर देखा है, एकदम क्लियर आती है, ये बहुत अच्छे से पक गया है। तो बस इसे हम कढ़ाई से बाहर निकाल लेते हैं और इसे हम निकाल लेते हैं। तो इसे निकालने के लिए थोड़ा सा इसे ठंडा कर लीजिए। ठंडा करिएगा तभी ये निकलेगा आराम से, गरम में नहीं निकलेगा। तो मैंने इसे ठंडा कर लिया है और चाकू की सहायता से मैं किनारे हटा लेती हूँ। तो मैंने इस तरह से इसके किनारे हटा लिए हैं और इसे मैं उलट लेती हूँ। उलट कर इसे हम डिमोल्ड करेंगे। तो मैंने इसे उलट लिया है, उलट कर इसे टैप टैप करके मैंने इसे निकाल लिया है। ये देखिए, ये बहुत ही आसानी से निकल जाता है। मैंने इसे निकाल लिया है और ये मैंने पहले निकाल कर रख लिया था। और ये जो प्लेट है ना, वो भी बहुत ही आसानी से झटपट निकल जाएगी। तो मैंने इसे निकाल लिया है और गैस पर मैंने एक पैन रखा है जिसे ऑयल से अच्छे से हम ग्रीस कर लेंगे। ग्रीस किए हुए पैन में हमने जो बनाई है कटोरी का शेप दिया है हमने, तो उसे उलट लेंगे, उलट कर इसे सेक लेंगे। तो इसे लगभग हाई फ्लेम पर हम कुछ सेकंड्स के लिए सेक लेंगे। लगभग 30 से 40 सेकंड के लिए मैंने इसे सेक लिया है। इसके चारों तरफ आप देख सकते हैं कलर कितना बढ़िया आया है। तो बस उसे उलट देंगे और फ्लेम को एकदम लो कर देंगे और इसे हम pizza का शेप देंगे। इसमें मैं pizza का फीलिंग डालूँगी, तो इसके लिए पहले मैंने सॉस डाला है। यहाँ पर मैंने pizza पास्ता सॉस ऐड किया है और यहाँ पर मेरे कुछ क्लिपिंग मिस हो गई है। मैंने यहाँ पर पहले नीचे सॉस डालने के बाद चीज़ डाला था, मोजरेला चीज़। उसके ऊपर जो हमने डाइस किया हुआ प्याज और कैप्सिकम को भून कर रखा था सौटे करके, उसे मैंने डाला है और कुछ मैंने टमाटर को स्लाइस करके डाला है। साथ में मैंने इसमें कुछ कॉर्न्स डाले हैं और उसके ऊपर से फिर हम यहाँ पर डाल लेंगे अपना चीज़। तो यहाँ पर मैंने मोजरेला चीज़ ऐड किया है। जितना आपको पसंद है उतना आप भर भर के चीज़ डाल लीजिए। तो मैंने इसमें चीज़ डाल लिया है और ऊपर से मैं थोड़ा सा इसके ऊपर चिली फ्लेक्स डाल दूंगी ताकि ये एकदम pizza का टेस्ट लगे। और साथ में मैं यहाँ पर डाल रही हूँ मिक्स हर्ब, ऊपर से मैं स्प्रिंकल कर रही हूँ। आपके पास जो है आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं, आप ऑर्गेनो का इस्तेमाल कर सकते हैं, चाहे pizza सीजनिंग जो आती है उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। मेरे पास जो घर में मिक्स हर्ब थी मैंने उसी का इस्तेमाल किया है। पैन की लीड को लगा देंगे और इसे चार से पाँच मिनट तक लो फ्लेम पर जब तक ये अच्छे से जो इसके ऊपर चीज़ हमने डाला है वो अच्छे से मेल्ट नहीं हो जाती है, तब तक इसे हम ढककर पका लेंगे। तो आप देख सकते हैं जो हमारा चीज़ है ना वो अच्छे से मेल्ट हो गया है। तो बस मैंने पैन से बाहर निकाल लिया है। पैन से बाहर निकालने में मेरा जो pizza हमने बनाया है वो हल्का सा क्रैक आ गया है फ्रेंड्स। कोई दिक्कत नहीं है, आप जब निकालें तो थोड़ा सा सेफ्टी से निकालें। और ये हमारा टेस्टी टेस्टी सा Sooji ka pizza बनकर तैयार है। ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगता है, लगा था। मेरे बच्चों को तो ये बहुत पसंद आया था। तो अगर आपके बच्चे घर में है ना तो आप उन्हें ये बनाकर दे सकती हैं, उन्हें बहुत पसंद आएगा, उन्हें लगेगा ही नहीं कि ये सूजी से हमने बनाकर रेडी किया है। तो अगर आपको हमारी आज की ये recipe अच्छी लगी तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिएगा, ताकि हमारी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी को सबसे पहले मिल सके। बाय बाय फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी तरह की न्यू और इंटरेस्टिंग रेसिपीज़ के साथ।